पैसो की क्राइश शक्ती समय के अनुसर घटता रहता है जो चीज आप 10 साल पहले 200 रुपे में खरीच सकते थे वहाँ आज आप वापस 200 रुपे में नहीं खरीच पाऊगे एक capable and financial रूप में समझदार वेक्ती के रूप में आपको अपने पैसो का सही इस्तमाल करना होगा S.I.P. में 30 की उम्र में करें 3,000 का निवेश maturity पर मिलेंगे 4.17 करोड जानिए निवेश का सही तरीका जल्दी निवेश करने की आदत अच्छी होती है लेकिन उम्र कोई भी हो अगर निवेश की starting अच्छे डंसे की गई है तो निशीती आपके goals पूरा होंगे सीधे stocks में पैसा नहीं लगाना चाते हैं तो mutual fund से starting करें बड़े निवेश की जरूरत नहीं छोटे S.I.P. में शुरू करें लेकिन बड़ा copper चाते हैं तो इसका भी formula समझना होगा अगर S.I.P. के इस formula को समझ लिया तो आपने returns का ऐसे जादू चलेगा कि आपका पैसा दिन दूगनी राद चोगनी तरक्की करेगा किस तरह प्लान करें अपना investment पैसा बनाना चाते हैं तो long term strategy सबसे सटिक काम करती है अपनी income से जरूरी खर्चे निकाल दें और उसके बाद सिफ 100 रुपे की रोज़ाना बचत करें इस बचत से हर महीने निवेश करना है systematic investment प्लान आपके पैसे को सही दिशा देगा और ही return आपके पैसे को बढ़ाता चला जाएगा 3,000 रुपे में शुरू करें SIP investment advisor के मताबिक अगर बड़ा fund चाहिए तो equity mutual fund अच्छा option हो सकता है निवेश एक 30 की उम्र में अपना पहला निवेश 3,000 रुपे से करता है और 30 साल के तक नियमित निवेश करे तो बड़ा fund तयार होगा equity mutual funds के systematic investment plan SIP निवेश करना एक फाइदेबंद है SIP का सटिक formula क्या है जानते हैं advisor की माने तो mutual fund में 30 साल के लिए निवेश करना है इसमें अनुमानित 15 प्रतिशत का return मिलता है तो करोड़ पती बनने की रहा आसान हो जाती है सबसे बड़ा फाइदा इसमें compounding का मिलता है मतलब 30 साल में 15% के साथ compound interest का भी फाइदा मिलेगा लेकिन इससे भी जरूरी है सबसे सटिक formula जो की SIP में चारशान लगा देगा ये formula setup SIP का है आपको बस हर साल 10% का setup rate रखना है हर किसी के मन में एक ही सवाल आता है कि हम कब और कैसे करोड़ पती बनेंगे तो देखिए आप 30 साल के हो रोजाना 100 रुपे बचा कर SIP में निविश्ट कर रहे है 30 साल के लिए long term strategy का लक्ष रखा है हर साल 10% step up करते रहना है 3000 रुपे से शुरुवात की है तो अगले साल 300 रुपे उसमें और बढ़ाने होंगे 30 साल के बाद आपके पास 4 करोड़ 17,63,700 रुपे मेचुरिटी एमोट बनेगा SIP के एल्कुलेटर के इसाब से 30 साल में आपका कुल निविश 69,21,785 रुपे होगा या सिर्फ रिटर्ण के 3,58,41,915 रुपे का फाइदा होगा SIP में यही रिटर्ण का जादू है इस तरह सबसे सटिक फार्मूला इस सेट अप की मदद से आपके पास 4 करोड़ 17,00,000 रुपे का बड़ा फंड तैयार हो जाएगा इस तरह के से आप SIP में अपना निविश करके करोड़ पती बन पाएंगे स्वास से जुड़ी तमाम चानकरियों के लिए आप हम से जुड़े रहें हमारे चैनल को लाइक करें और घंटी वा लाइक उन दबा कर सब्सक्राइब करें ताकि स्वास से जुड़ी और भी कई वीडियो बना कर आप तक पहुंचाता रहूं पतार है